हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का इस नए सीरीज में। और ये सीरीज मैं स्टार्ट कर रहा हूँ 11th jpsc को ध्यान में रखकर, जिसमें सेक्शन एच, जहाँ से आपको अप्रॉक्स 15 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और उस सेक्शन का पहला जो है आपका आ, आ, पहला टॉपिक है human rights. हम लोग इसके बारे में पढ़ेंगे और ऐसे ही करके आपको जो भी अलग-अलग छोटे-छोटे टॉपिक हैं उसको ऐसे ही वीडियो मिलेंगे। तो आज हम लोग देखेंगे human rights के बारे में कि human rights आखिर होता क्या है, और यहाँ से हम लोग ये भी जानेंगे कि प्रीवियस में कैसा क्वेश्चन पूछा गया है। तो आप इसको देखिए और बताइएगा कैसा लगा आपको इस तरह का मेरा ये प्रयास। तो चलिए इसको हम लोग देखते हैं कि ह्यूमन राइट आखिर होता क्या है। जैसे हम लोग देख लेते हैं कि what is human right, मानवा मानवाधिकार क्या होता है। तो बिका क्यों जो कि हम लोग एज ए हम लोग क्या एग्जिस्ट करते हैं, as a human being exist करते हैं, तो हमारे कुछ राइट्स होने चाहिए। तो वो क्या राइट्स होने चाहिए, कौन डिसाइड करेगा। तो ये एक तरह का है ना यूनिवर्सल राइट है। क्या है? यूनिवर्सल राइट्स है, और ये राइट सभी के लिए बरा, आ, एक समान है, रिगार्डलेस ऑफ, मतलब कि ये इससे कोई मतलब नहीं बनता है कि आपका नेशनलिटी क्या है, नेशनलिटी क्या है, सेक्स क्या है, या फिर ओरिजिन क्या है, मतलब कहाँ से आप बिलोंग करते हैं, रिलीजन क्या है, और आप किस भाषा को बोलते हैं, लैंग्वेज बोलते हैं। इससे ये कोई नहीं मतलब रखता है। सभी के लिए राइट जो है ह्यूमन राइट वो आपका इक्वल है। और इसमें ध्यान रखिएगा कि ये जो ह्यूमन राइट है उसका एक डे मनाया जाता है। हम लोग डिटेल में पूरा देखेंगे। इसमें S H R C, S H R C, एक सेकंड कलर बदल देता हूँ, चलिए तो आपको अच्छे से दिखेगा। एस एच आर सी और एन एच आर सी, जहाँ से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे एग्जाम में, उसको हम लोग डिटेल में देखेंगे। तो इसका डिटेल देखेंगे, एन एच आर सी का डिटेल देखेंगे, और साथ में हम लोग देखेंगे कि क्या-क्या डिक्लेरेशन है आ, आ, ये human rights के अंतर्गत। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि ह्यूमन राइट्स डे मनाया कब जाता है। ह्यूमन राइट जो कि ग्लोबली यानी कि इंटरनेशनल लेवल पे इंटरनेशनल डे है ये आ, कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका, बताइए, सोचिए कब मनाया जाता है। प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को मनाया जाता है। ध्यान रखिएगा इसको, प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को मनाया जाता है। और यही प्रश्न आपका सेवेंथ jpsc में पूछा गया था। देखिए मैं उसका क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लग, स्क्रीनशॉट लगा देता हूं ताकि आपको यकीन हो जाए कि देखिए यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया था आ, कि when was the universal declaration of human right day adopted by the United Nations. तो ये इसका सही जवाब हो जाएगा 10 दिसंबर 1948। और इसी दिन को हम लोग ये अडॉप्ट किया गया था और इसी दिन को एवरी ईयर प्रत्येक वर्ष ह्यूमन राइट डे मनाया जाता है। ठीक है, उम्मीद करता हूं आपको इतना अभी तक समझ में आ रहा होगा। अब हम लोग देखेंगे, एक बार फिर से पुराने स्लाइड पर आ जाते हैं कि आखिर human rights होता क्या है। तो चलिए इसका मैं टाइम को बचाने के लिए मैं पहले से ही कुछ रिटर्न फॉर्म में डाल दिया हूँ डेटा। तो देखिए डिफिनेशन देख लेते हैं क्या होता है। According to the National Human Right Commission, देखिए ये जो डिफिनेशन है ऑफ इंडिया, इंडिया के रिस्पेक्ट में देख लेते हैं। एनएचआरसी के थ्रू क्या है आपका definition, human rights as the rights relating to life. किससे जुड़ा हुआ है राइट? तो ये लाइफ से जुड़ा हुआ है, liberty, equality and dignity of the individual guaranteed by the constitution or embodied in the international covenants and enforceable by the court in India. क्या बोल रहा है कि यह जो राइट है किससे रिलेट करता है? तो लाइफ, लिबर्टी से, इक्वलिटी से, मतलब समानता का अधिकार, और ये डिग्निटी, तो लाइफ जीने का एक डिग्निटी होना चाहिए। और ये सभी इंडिविजुअल के लिए गारंटीड प्रोवाइड करेगा, गारंटीड है ये किसके द्वारा? कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा और इंटरनेशनल जो भी कॉन्वेंट्स है उसके द्वारा, और इन्फोर्सेबल बाय, मतलब अगर इसमें कुछ गलत होता है तो उसको कौन इन्फोर्स करवाएगा? तो कोर्ट है जो इंडिया में, जैसे कि आपका सुप्रीम कोर्ट हो गया, हाई कोर्ट हो गया। तो अब देखिए यहाँ तक हम लोग समझ लिए कि क्या होता है, डेफिनेशन देख लिए। अब ह्यूमन राइट कमीशन, अब एनएचआरसी देख लेते हैं। एनएचआरसी क्या होता है? तो देखिए क्या बोल रहा है, National Human Right Commission NHRC of India was कब स्टैब्लिश किया गया था? तो ध्यान रखिएगा पिछले बार डिक्लेरेशन पूछा गया था, हो सकता है कि इस बार एनएचआरसी के बारे में पूछ लिया जाए। तो ये स्टैब्लिश किया गया था 1993 में, ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ तिरानवे में।
उन्नीस सौ तिरानवे में स्टैब्लिश किया गया था। और ये कैसे बनाया गया था? तो देखिए, the statute under which establish in the protection of human rights act, जो कि पी एच आर ए, इस एक्ट के तहत, तो ये आप एक्ट याद रखिएगा, इसी के तहत ये बनाया गया था। And the act provide for the establishment of, और ये, ये एक्ट और ये एक्ट ऑल्सो क्या प्रोवाइड करता है, ये स्टेट यानी कि एस एच आर सी भी बनाया जाएगा। दोनों इसी एक्ट के तहत बना है, चाहे वो एन एच आर सी हो चाहे वो एस एच आर सी हो। अब देखिए ह्यूमन राइट कैसे इनकॉर्पोरेट होगा, मतलब कैसे लागू होगा इंडियन लॉज में। तो देखिए उसके लिए क्या प्रावधान है, तो देखिए Indian human, Indian constitution incorporated several provision, इसके लिए के बहुत सारे प्रोविजन है of human right in Indian constitution. Indian constitution में human rights के लिए बहुत सारे प्रोविजन है। तो देखिए part third of fundamental right, पहला प्रोविजन कहाँ है, तो part third of fundamental right में है फ्रॉम आर्टिकल चौदह से बत्तीस, ध्यान रखिएगा। और फिर है इसमें देखिए स्पेशल दिया गया है कि आर्टिकल चौदह से अठारह ऑफ the constitution guarantee करेगा right to equality to every citizen of India. तो देखिए हाँ, आपका कॉन्स्टिट्यूशन में इसका मेंशन है पार्ट थर्ड में फंडामेंटल राइट में, जो कि चौदह से बत्तीस के बीच में है। और उसमें भी चौदह से अठारह क्या गारंटी करेगा कि the right to equality every citizen of India, equality का सभी को समानता का अधिकार है। फिर आर्टिकल उन्नीस क्या डील करेगा, विथ फ्रीडम ऑफ स्पीच, यानी कि बोलने का अधिकार, एंड एक्सप्रेशन, एंड आर्टिकल इक्कीस provide the right to life, life and liberty. और देखिए नाइनटीन, आर्टिकल नाइनटीन क्या, आ, क्या बताएगा, फ्रीडम ऑफ स्पीच, बोलने और अपना भावना को प्रकट करने का ये राइट देगा, और प्लस जीने का और लिबर्टी का राइट किससे थ्रू मिलेगा, तो आर्टिकल ट्वेंटी वन। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, मैं इसको थोड़ा हाईलाइट कर देता हूँ। देखिए आर्टिकल ट्वेंटी वन, आर्टिकल नाइनटीन, और ये पूरा जो आएगा आपका इक्वलिटी के बारे में देगा चौदह से अठारह, और ये पूरा फंडामेंटल राइट इतना चौदह से ये बत्तीस, ध्यान रखिएगा। Protection of human right act किस एक्ट के तहत N H R C S H R C बना, तो यहाँ पे मेंशन है। तो अब आगे देख लेते हैं हम लोग। तो देखिए अगर वायलेशन होता है फंडामेंटल ह्यूमन राइट का, तो उसका कौन ये जिम्मेवार हुआ, किसके अंतर्गत उसका डील किया जाएगा। तो देखिए the citizen can move, कहाँ जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट अंडर आर्टिकल थर्टी टू। देखिए आर्टिकल थर्टी टू के तहत वो डायरेक्ट कहाँ जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट में, ध्यान रखिएगा। And high court, high court जाएगा किस आर्टिकल के अंतर्गत, तो दो सौ छब्बीस के तहत और बत्तीस के तहत, तो ध्यान रखिएगा आर्टिकल बत्तीस के तहत वो जाएगा कहाँ? तो वो जाएगा आपका सुप्रीम कोर्ट में, और आर्टिकल 226 के तहत जाएगा कहाँ? तो ये जाएगा हाई कोर्ट में, ध्यान रखिएगा। और directive principle of state policy from article 31 to 51 ये भी इन्फोर्स करवाएगा। तो अब देखिए यहाँ पे हम लोग देख लिए कि क्या था, कैसे क्या डेफिनेशन था, कैसे फॉर्म हुआ और क्या प्रोविजन है। अगर उसका मतलब मानवाधिकार हनन होता है तो कहाँ अप्रोच कर सकते हैं, कहाँ जा सकते हैं। तो ये दोनों आर्टिकल याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो जाता है। और साथ में अब हम अब आगे हम लोग देखेंगे कि क्या क्या प्रोविजन है एनएचआरसी में और एसएचआरसी में। तो चलिए देख लेते हैं। तो उसके लिए ऑलरेडी हम लोग रेडीमेड स्लाइड रखे हैं ताकि टाइम नहीं लिख, लिखने में बहुत समय चल जाएगा, आप लोग सिर्फ समझना है। तो देखिए कंपैरेटिव स्टडी करेंगे हम लोग। एक तरफ है ह्यूमन राइट्स कमीशन यानी एनएचआरसी, दूसरे तरफ है आपका एसएचआरसी। हाईलाइटर के थ्रू चलते हैं, चलिए देख लेते हैं। तो देखिए इसमें जो है इस्टेब्लिशमेंट जो है हमारा, ये क्या है, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। इस्टेब्लिश कैसे हुआ? तो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट की तरह। तो कौन सा एक्ट था, हम लोग पहले ही देख चुके हैं, protection of human rights act 1993। फिर अब देखिए दोनों का कंपैरेटिव याद देखिएगा तो ज्यादा याद रहेगा। कंपोजिशन में देख लीजिए क्या है, ये वॉचडॉग का काम करेगा human right in the country, ये पूरे देश में वॉचडॉग का काम करेगा जो भी ह्यूमन राइट है। और यहाँ पे देखिए एसएचआरसी में क्या होगा, watchdog of human right in the state, state में वॉचडॉग का काम करेगा। मल्टी मेंबर बॉडी है एनएचआरसी, मल्टी मेंबर बॉडी है एसएचआरसी भी। चेयरपर्सन प्लस फाइव मेंबर होते हैं, ध्यान रखिएगा, चेयरपर्सन प्लस फाइव मेंबर होते हैं और इसमें चेयरपर्सन प्लस टू मेंबर होते हैं। तो total body chairperson plus five six हो गए और इसमें चेयरपर्सन प्लस टू यानी कि थ्री मेंबर हो गए। तो एनएचआरसी में सदस्यों की संख्या ज़्यादा है, एसएचआरसी में मतलब एक तरह से दुगना है। अब देखिए क्वालिफिकेशन क्या है, किसको आ, ये बनाया जाएगा उसका हेड, तो उसके लिए कुछ क्वालिफिकेशन डिसाइड किया गया है। तो देखिए जो चेयरपर्सन रहेंगे वो कौन रहेंगे, रिटायर्ड सीजेआई रहेंगे और जज रहेंगे, यानी कोई रिटायर्ड सीजेआई हो सकते हैं या जज ऑफ the supreme court हो सकते हैं। किसके लिए? तो एनएचआरसी के लिए। वहीं चेयरपर्सन रिटायर्ड सीजे और जज ऑफ हाई कोर्ट, तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का होना चाहिए, यहाँ पे हाई कोर्ट का होना चाहिए, स्टेट वाले में ध्यान रखिएगा। अब मेंबर देख लीजिए, तो पहले एनएचआरसी के मेंबर देख लेते हैं। तो सर्विंग और रिटायर्ड जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, इसमें जो मेंबर भी रहेंगे या तो सर्व कर रहे हो या रिटायर हो सुप्रीम कोर्ट के जज। सर्विंग और retire CJ of high court and three other, चलिए यहाँ पे देख लेते हैं, ये serving as retired CJ chief justice of high court, high court के चीफ जस्टिस का भी मेंबर बनाया जा सकता है इसमें। And three others at least one women, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक सेकंड इसको क्लियर कर देता हूँ। अब ध्यानपूर्वक देखिए कि यहाँ पे ध्यान से देखिए बॉडी में कौन-कौन लोग रहेंगे। तो सर्विंग और रिटायर्ड जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, सर्विंग ऑफ सीजे और रिटायर कौन होंगे, हाई कोर्ट के हो सकते हैं, थ्री अदर। तो उसमें एटलीस्ट वन वुमेन, एक महिला का होना आवश्यक है, हैविंग नॉलेज और practical experience of human rights, और उनको ये जितने मेंबर रहेंगे उनको, अ, ये नॉलेज होना चाहिए, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए ह्यूमन राइट का। और कुछ एक्स ऑफिशियो मेंबर होंगे एनएचआरसी के, वो आप यहाँ पे देख लीजिए, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी आप यहाँ से देख लीजिए, इसमें देख लेते हैं एसएचआरसी में तो चेयरपर्सन हो गया, मेंबर में सर्विंग और रिटायर्ड जज ऑफ हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट जज विथ एक्सपीरियंस सेवन ईयर। तो देखिए डिस्ट्रिक्ट जज के भी होंगे विथ एक्सपीरियंस सेवन ईयर का एक्सपीरियंस उसका होना चाहिए। पर्सन हैविंग नॉलेज और practical experience of human rights, वो भी बन सकता है। अब देखिए अपॉइंटमेंट, अपॉइंटमेंट कैसे होगा, तो chairperson and member by the president, जितने भी चेयरपर्सन और मेंबर आएंगे अपॉइंटमेंट होगा प्रेसिडेंट के द्वारा। और एसएचआरसी में, एसएचआरसी में chairperson and member by governor, तो यहाँ पे प्रेसिडेंट के द्वारा होंगे, यहाँ पे गवर्नर के द्वारा होंगे। एनएचआरसी सिलेक्शन कमेटी, अब ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यानपूर्वक देखिएगा कि सिलेक्शन कमेटी जो मेंबर है उसमें सिलेक्शन कमेटी में कौन-कौन रहेगा, तो छह मेंबर रहेंगे और यहाँ पे भी छह मेंबर रहेंगे। ध्यानपूर्वक देखिएगा कि कौन-कौन है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए जो सिलेक्शन कमेटी का चेयरपर्सन कौन रहेगा, तो वो पीएम रहेंगे। उसके अलावा स्पीकर ऑफ लोकसभा, ध्यानपूर्वक देखिए, स्पीकर ऑफ लोकसभा और डिप्टी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा, ना कि चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन रहेंगे, plus leader of opposition Lok Sabha and Rajya Sabha both, ध्यानपूर्वक देखिए, और प्लस यूनियन होम मिनिस्टर। फिर से रिपीट करता हूं मैं इसको, एक बार क्लियर करके फिर से रिपीट करता हूँ, ध्यानपूर्वक देखिएगा इसको। चलिए देखिए कौन कौन रहेंगे, तो जो सिलेक्शन कमेटी का चेयरपर्सन कौन रहेगा, तो पीएम रहेंगे, प्लस स्पीकर रहेंगे लोकसभा के, डिप्टी चेयरमैन रहेंगे राज्यसभा के, प्लस लीडर ऑफ अपोजिशन रहेंगे दोनों, लीडर ऑफ अपोजिशन विपक्ष के नेता, Lok Sabha Rajya Sabha both, plus union home minister. और यहाँ पे एक पॉइंट दिया गया, देखिए, सिटिंग जज ऑफ the supreme court और sitting chief justice of high court can be appointed only after the consultation with the chief justice of India. तो मेनली आपको याद ये रखना है, और प्लस इधर ये कंपोजिशन मेंबर का। अब जो स्टेट वाले में एस एच आर सी में उसमें देख लेते हैं कि six H S R C selection committee में कौन कौन मेंबर रहेंगे, तो सीएम रहेंगे chairperson, plus speaker of legislative assembly और चेयरमैन ऑफ काउंसिल के, प्लस लीडर ऑफ अपोजिशन। तो देखिए इसमें जैसे लोकसभा राज्यसभा होता है, यहाँ पे भी विधानसभा और विधान परिषद होता है। तो अगर जहाँ विधान परिषद है तो वहाँ स्पीकर रहेंगे दोनों के, प्लस लीडर ऑफ अपोजिशन रहेंगे दोनों के, और state home minister. Just like ऐसे ही होगा ये नेशनल लेवल पे, वैसे स्टेट लेवल पे जो जो रहेंगे वो सब यहाँ पे होंगे। अब देखिए इनका टेन्योर, टेन्योर के बारे में बोला जा रहा है तीन थ्री ईयर और सेवेंटी ईयर, मतलब जो पहले हो जाए बनने से, जो पहले या तो उनका एज थर्टी सेवेंटी ईयर हो जाए और या तीन ईयर मतलब वो ज्वाइन करने पे हो। एलिजिबल फॉर रीअपॉइंटमेंट, वो एलिजिबल है रीअपॉइंटमेंट के लिए, but not eligible for further appointment in government of India. मतलब यहाँ पे तो रीअपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल है, लेकिन सरकारी किसी भी स्टेट और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जॉब के लिए एलिजिबल नहीं है। अब इनका सैलरी देख लीजिए कैसे डिटरमाइन होगा, तो सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। Can not be very to disadvantage after they are appointed. तो यहाँ पे हम लोग देख लिए कंपोजिशन सारा। अब इसके बाद हम लोग आपके लिए देखिए जो human rights का यूनिवर्सल डिक्लेरेशन है, मैं उसका पीडीएफ लगा दिया हूँ, और ये पीडीएफ आपको, ये जो मैं ये पूरा अभी पढ़ाया हूँ वो पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। टेलीग्राम पे जाकर सर्च कीजिए आप स्टडी MCQ jpsc बीपीएससी, वहाँ पे ये मैं पीडीएफ भी पोस्ट कर दूंगा ताकि आप वहाँ से देख सकते हैं। तो ये आप लोग के लिए मैं ये दे रहा हूँ, बस देख लीजिए, क्योंकि इसको पूरा एक करवाऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो आप इसको देख लीजिए एक बार। और ये मेंस के लिए इम्पोर्टेंट है।
ध्यान रखिएगा। तो universal declaration of human rights ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। I think paper एक, एक मिनट टाइम दीजिए। I think economics वाले में था ये, नहीं ये पॉलिटी वाले में होगा। एक सेकंड रुकिए, मैं आपको क्लियर कर दे रहा हूँ। हम्म, देखिए ये आपका ह्यूमन राइट के बारे में मेंस में आपका ये पेपर फोर में,
फोर में
पेपर फोर में आपका, जो पब्लिक administration and good governance B में आपका जो आखिरी टॉपिक है
फोर में आपका जो public administration and good governance B में आपका जो आखिरी टॉपिक है
twenty five number, number
twenty five number five ही होगा ना, फाइव ही होगा ना, फाइव नंबर में फाइव नंबर में आपका पूरा ह्यूमन राइट्स के बारे में है, जैसे उसमें concept of meaning universal declaration of human right.
पूरा ह्यूमन राइट्स के बारे में ना है, जैसे उसमें concept of meaning universal declaration of human right.
आप सिलेबस आपके पास है तो बिल्कुल आप देख सकते हैं, वहाँ पे यही पूछा गया है।
आप सिलेबस आपके पास है तो बिल्कुल आप देख सकते हैं, वहाँ पे यही पूछा गया है कि universal declaration of human rights, तो उसको आपको आ, मैं ये पीडीएफ प्रोवाइड कर लूँगा, आप एक एक करके ध्यान पूर्वक इसको देख लीजिएगा। तो देखिए हम सिर्फ बता देता हूँ कि ये तीस जो डिक्लेरेशन है वो क्या-क्या है। तो देखिए पहला है आपका इक्वलिटी, दूसरा है freedom from discrimination, life liberty and security है तीसरे नंबर पे, चौथे पे है फ्रीडम फ्रॉम स्लेवरी, पांचवें पे है फ्रीडम फ्रॉम टॉर्चर, छठा पे है recognition as a person before law, seven पे equality before the law, eight पे है रेमेडी बाय ट्रिब्यूनल, नाइन पे freedom from arbitrary arrest, fair public hearing, innocent until power guilty, sorry proven guilty, जब तक मतलब कि प्रूफ नहीं होता है, सजा नहीं मिलती तब तक इनोसेंट माना जाएगा, प्राइवेसी, फिर freedom of movement, asylum, nationality, marriage and family, seventeen में प्रॉपर्टी, एटीन में freedom of belief, freedom of opinion, nineteen में, ट्वेंटी में freedom of assembly, take part in government, twenty one में, ट्वेंटी टू में सोशल सिक्योरिटी, ट्वेंटी थ्री में है वर्क, ट्वेंटी फोर में है रेस्ट एंड लेजर, ट्वेंटी फाइव में एडिक्वेट लिविंग स्टैंडर्ड, ट्वेंटी सिक्स में एजुकेशन और ट्वेंटी सेवन में participate in cultural life, twenty eight में सोशल ऑर्डर, ट्वेंटी नाइन में है म्यूचुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी और थर्टी में है फ्रीडम फ्रॉम स्टेट और पर्सनल इंटरफेरेंस। तो ये देखिए, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ये वैलिड डेटा है, ऑथेंटिक सोर्स से डाउनलोड किया गया है। तो यहाँ पे देखिए आपको ये मेंस में भी काम आ जाएगा और पीटी में जो जो पूछा जा सकता था वो आपको यहाँ पे क्लियर करवा दिए हैं। प्रीवियस में देखिए ये क्वेश्चन था आपका, प्लस आपका जो भी N H R C S H R C है वो सारा कुछ देख लीजिए यहाँ पे। और तो चलिए इस सेशन को बस इतना ही में एंड करते हैं। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए ये सेशन आपको कैसा लगा बिल्कुल कमेंट करके बताइएगा। क्या आप इस तरह के और सेशन चाहते हैं, जो भी और टॉपिक है पीटी का, जैसे देखिए एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन, बायोडाइवर्सिटी, फिर अर्बनाइजेशन है, स्पोर्ट्स, डिजास्टर मैनेजमेंट है, पॉवर्टी है, अवार्ड्स है, ये जितने भी सेक्शन है एच सेक्शन का पेपर वन का। तो अगर आपको चाहिए तो बिल्कुल बताइएगा, मैं एक एक करके आपसे आ, ये बताने का प्रयास करूँगा। ये प्रयास मेरा कैसा लगा बिल्कुल कमेंट करके बताइए। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।